जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे अहोई अष्टमी का व्रत साल 2023 में कब रखा जाएगा और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। साथ ही हम आपको बताएंगे कि तारे निकलने का समय क्या रहेगा और चंद्रोदय का समय क्या है। इसके अलावा बात करेंगे कि अहोई अष्टमी के व्रत वाले दिन आपको क्या करना है और क्या नहीं करना चाहिए। इसके अलावा अहोई अष्टमी की पूजा विधि और व्रत कथा भी सुनाऊंगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में अहोई अष्टमी के व्रत का विशेष महत्व है। ये व्रत संतान के लिए किया जाता है। संतान की खुशहाली व तरक्की के लिए माताएं ये व्रत करती हैं और ahoi mata से संतान की दीर्घ आयु की कामना भी करती हैं। और जिन लोगों के संतान नहीं हैं वे लोग भी ahoi mata से संतान प्राप्ति की कामना के लिए ये व्रत करते हैं। दोस्तों, अहोई अष्टमी का व्रत कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है। ये त्यौहार दिवाली के एक हफ्ते पूर्व तथा करवा चौथ के चार दिन बाद आता है। इस दिन सभी माताएं निर्जला उपवास करती हैं और रात के समय तारे देखकर अपनी संतान की दीर्घ आयु की कामना करके ही व्रत खोलती हैं। निसंतान महिलाएं भी पुत्र प्राप्ति की कामना के लिए ये अहोई का व्रत करती हैं। इस व्रत के प्रभाव से उन्हें शीघ्र ही संतान सुख की प्राप्ति होती है। चलिए अब जानते हैं कि अहोई अष्टमी व्रत वाले दिन आपको भूलवश क्या नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अहोई अष्टमी का व्रत पुत्र प्राप्ति या संतान की सुख समृद्धि व दीर्घायु के लिए किया जाता है। इसीलिए इस दिन आपको गलती से भी किसी जीव जंतु को नहीं मारना है। कभी-कभी घर में झाड़ू लगाने से या सब्जी आदि काटने के समय गलती से हमसे छोटे कीड़े मकोड़े मर जाते हैं, तो आपको इस दिन ये गलती नहीं करनी है। और इस दिन मिट्टी भी ना खोदें, क्योंकि मिट्टी में भी कई सूक्ष्म जीव होते हैं, इसलिए इस दिन ये गलती ना करें। ऐसा करने से आपकी संतान की आयु क्षीण हो जाती है। दोस्तों, इस दिन आप बच्चों को भी ना डांटें और ना ही मारें। साथ ही आप अपने से बड़ों का अपमान भी इस दिन ना करें। इसके अलावा अहोई अष्टमी व्रत वाले दिन घर पर सात्विक भोजन बनाएं, मांसाहार भोजन से दूर रहें। ऐसा करने से व्रत का फल नहीं मिलता है।
दोस्तों, अहोई अष्टमी व्रत को निर्जल रखा जाता है, इसलिए इस व्रत को निर्जल ही रखें। इस दिन घर में क्लेश आदि ना करें, इससे ahoi mata रुष्ट हो जाती हैं। इस दिन आप तारों को जल देने के लिए तांबे के लोटे का इस्तेमाल ना करें, हो सके तो पीतल या चांदी के लोटे का इस्तेमाल करें। इसके अलावा व्रती का इस दिन सोना वर्जित होता है, इसलिए जिसने व्रत रखा है उसे दिन के समय सोना नहीं चाहिए। इस दिन आपको दान भी अवश्य करना चाहिए, इससे आपकी संतान को समृद्धि का आशीर्वाद प्राप्त होता है। व्रती महिला को अहोई अष्टमी के दिन प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद व्रत का संकल्प करना चाहिए। इस दिन माता पार्वती जी की पूजा का विधान है। अहोई अष्टमी की पूजा की तैयारियां सूर्यास्त से पूर्व ही संपन्न कर लेनी चाहिए। आप सर्वप्रथम दीवार पर गेरू से ahoi mata का चित्र बना लें और सई व सई के बच्चों का भी चित्र बना लें, या फिर आप बाजार से अहोई अष्टमी माता का कैलेंडर ला के उसे दीवार पर चिपका कर उसकी भी पूजा कर सकते हैं। फिर शाम के समय पूजा स्थल पर चौकी पर माता अहोई के चित्र के बाईं तरफ पानी से भरा हुआ कलश स्थापित करें। कलश पर स्वास्तिक का चिन्ह बना लें। कलश के मुख पर मौली बांध लें। इसके बाद ahoi mata की विधिवत पूजा अर्चना करके पूरी, हलवे और पुए का भोग लगाएं। फिर ahoi mata की कथा सुनें व पढ़ें। कथा सुनते समय सभी महिलाओं को अनाज के सात दाने अपने हाथ में रखने चाहिए। फिर अंत में ahoi mata की आरती करें। तत्पश्चात रात्रि के समय चंद्रमा अथवा तारों को अर्घ देकर व्रत पूरा होता है। पूजा के पश्चात अपनी सास को बायना देकर उनके पैर छूकर उनका आशीर्वाद लें। फिर अन्न व जल ग्रहण करके व्रत खोल सकते हैं। चलिए अब हम सुनते हैं अहोई अष्टमी की व्रत कथा, जो इस प्रकार है। एक साहूकार और एक साहूकारनी थे। वे धर्म और पुण्य को नहीं मानते थे, इसके कारण उनके कोई बच्चा नहीं था। एक दिन साहूकारनी पड़ोसी के घर गई। उस दिन सकट चौथ था। वहाँ पड़ोसन सकट चौथ की पूजा करके कहानी सुन रही थी। साहूकारनी ने पड़ोसन से पूछा कि तुम क्या कर रही हो? तब पड़ोसन बोली कि आज सकट चौथ का व्रत है, इसलिए कथा सुन रही हूँ। तब साहूकारनी बोली कि चौथ के व्रत को करने से क्या होता है? तब पड़ोसन बोली कि इसे करने से अन्न, धन, सुहाग और पुत्र सब मिलता है। तब साहूकारनी ने कहा कि यदि मेरा गर्भ रह जाए तो मैं सवा सेर तिलकुट करूंगी और चौथ का व्रत भी करूंगी। भगवान श्री गणेश जी की कृपा से साहूकारनी के गर्भ रह गया।
तो वह बोली कि मेरे लड़का हो जाए तो मैं ढाई सेर का तिलकुट करूंगी। कुछ दिन के बाद उसके लड़का हो गया तो वह बोली कि हे चौथ भगवान, मेरे बेटे का विवाह हो जाएगा तो सवा पाँच सेर का तिलकुट करूंगी। कुछ वर्षों बाद उसके बेटे का विवाह तय हो गया और उसका बेटा विवाह करने चला गया, लेकिन साहूकारनी ने तिलकुट नहीं किया। इस कारण चौथ देवता क्रोधित हो गए और उन्होंने फेरों से उसके बेटे को उठाकर पीपल के पेड़ पर बिठा दिया। सभी वर को खोजने लगे पर वो नहीं मिला। हताश होकर सारे लोग अपने अपने घर लौट गए। इधर जिस लड़की से साहूकारनी के लड़के का विवाह होने वाला था, वह अपनी सहेलियों के साथ गणगौर पूजने के लिए जंगल में दूब लेने गई। तभी रास्ते में पीपल के पेड़ से आवाज़ आई, आ मेरी अर्धब्याही। ये बात सुनकर जब लड़की घर आई, उसके बाद वह धीरे धीरे सूख कर कांटा होने लगी। एक दिन लड़की की माँ ने कहा कि मैं तो तुझे अच्छा अच्छा खिलाती हूँ, अच्छा पहनाती हूँ, फिर भी तू सूखती जा रही है, ऐसा क्यों? तब लड़की अपनी माँ से बोली कि जब भी मैं दूब लेने जंगल में जाती हूँ तो पीपल के पेड़ से एक आदमी बोलता है कि आ मेरी अर्धब्याही। उसने मेहंदी लगा रखी है और सेहरा भी बांध रखा है। तब उसकी माँ ने पीपल के पेड़ के पास जाकर देखा कि ये तो मेरा जमाई है। तब उसकी माँ ने जमाई से कहा कि यहाँ क्यों बैठा है, मेरी बेटी तो अर्धब्याही कर दी और अब क्या लोगे। साहूकारनी का बेटा बोला कि मेरी माँ ने चौथ का तिलकुट बोला था लेकिन नहीं किया, इसीलिए चौथ भगवान नाराज होकर मुझे यहाँ बैठा दिया है। ये सुनकर उस लड़की की माँ साहूकारनी के घर गई और उससे पूछा कि तुमने सकट चौथ का कुछ बोला था क्या? तब साहूकारनी बोली, हाँ तिलकुट बोला था। उसके बाद साहूकारनी बोली, मेरा बेटा घर आ जाएगा तो मैं ढाई मन का तिलकुट करूंगी। इससे श्री गणेश भगवान प्रसन्न हो गए और उसके बेटे को फेरे मिलाकर बिठा दिया। बेटे का विवाह धूमधाम से हो गया। जब साहूकारनी के बेटे और बहू घर आए तब साहूकारनी ने ढाई मन का तिलकुट किया और बोला, हे चौथ देवता, आपके आशीर्वाद से मेरे बेटा बहू घर आए हैं, जिससे मैं हमेशा तिलकुट करके व्रत करूंगी। इसके बाद सारे नगरवासियों ने तिलकुट के साथ सकट चौथ का व्रत रखना प्रारंभ कर दिया। हे सकट चौथ, जिस तरह से साहूकारनी को बेटे बहू से मिलवाया वैसे ही हम सबको मिलवाना। इस कथा को कहने और सुनने वालों का भला करना। बोलो सकट चौथ भगवान की जय, बोलो गणेश भगवान की जय। तो चलिए अब जानते हैं कि साल 2023 में अहोई अष्टमी का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दें कि अहोई अष्टमी का व्रत 5 नवंबर 2023 दिन रविवार को रखा जाएगा और अष्टमी तिथि की शुरुआत 5 नवंबर 2023 की तड़के बारह बजकर उनसठ मिनट पर हो जाएगी और अष्टमी तिथि की समाप्ति 6 नवंबर 2023 की तड़के तीन बजकर अठारह मिनट पर होगी।
और अहोई अष्टमी पूजा का शुभ मुहूर्त पाँच नवंबर की शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट से लेकर शाम छः बजकर बावन मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि एक घंटा अठारह मिनट की रहेगी और इस दिन तारों को देखने का समय शाम पाँच बजकर अट्ठावन मिनट पर होगा और अहोई अष्टमी के दिन चंद्रोदय का समय छः नवंबर की तड़के बारह बजकर दो मिनट पर होगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।